दोस्तों एक्सेल के इस वीडियो में क्या आपको सीखने को मिलेगा, डेमो आप देखिए। तो एक्सेल सीट पे ये सिंपल सा data entry का फॉर्मेट मैंने बना रखा है। अब यहाँ पे होगा क्या आप देखिए, मैं यहाँ पे एक एंट्री करता हूँ, मैंने एक डेट डाली इस तरह से। जैसे ही मैं अगले सेल में गया, ये सेल मैंने लीव किया तो यहाँ पे क्या हुआ आप देखिए। अगर मैं इस सेल पे डबल क्लिक करता हूँ एडिट करने के लिए तो ये एडिट नहीं होगा, ये लॉक हो गया। एंट्री करते ही ऑटोमेटिक लॉक हो गया। अब यहाँ पे इसी तरह आप आगे एंट्री करोगे तो जैसे ही एंट्री करके अगले सेल में जाओगे तो यहाँ पे सेल ऑटोमेटिक लॉक होते रहेंगे। अब यहाँ देखिए, किसी भी सेल पे आप क्लिक कर लीजिए जहाँ पे आप एंट्री कर चुके हो, तो एंट्री करते ही ये सेल ऑटोमेटिक लॉक हो गए। बहुत सारे offices में हमें इसकी ज़रूरत है, इस ट्रिक की, कि जैसे ही हम एंट्री करें ना, एंट्री करते ही सेल लॉक हो जाएं। एक बार एंट्री कर दी तो कर दी, फिर उसमें कोई चेंज नहीं होना चाहिए। तो ये कमाल की मैजिक ट्रिक है, सच में किसी जादू से कम नहीं है एक्सेल में। अगर आपको ये सीखना है ना तो वीडियो तो देखना पड़ेगा दोस्तों। फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, वीडियो के नीचे जाइए, रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करते, प्रेस करते जरूर आना, तभी आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। तो मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. तो सबसे पहले दोस्तों data entry का जो फॉर्मेट आपको बनाना है ना, वो आप बना के रख लो, ठीक है। इसके बाद आपको करना क्या है देखिए, हम जाएंगे रिव्यू टैब पे और यहाँ से प्रोटेक्ट सीट पे क्लिक करके सीट को पासवर्ड से प्रोटेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पे कोई भी पासवर्ड डाल देता हूँ, मैंने डाला यहाँ पे ट्रिपल वन, ओके किया, सेम पासवर्ड दोबारा डाल देंगे ट्रिपल वन, ठीक है, ओके कर दिया। अब यहाँ सीट लॉक हो गई, आप कहीं भी कोई एंट्री कर सकते, कहीं पे भी कोई एंट्री नहीं कर सकते। हमें करना क्या है, हम ये चाहते हैं कि जो हमारा एंट्री का एरिया है ना, ये अनलॉक रहे। जैसे जैसे हम सेल्स के अंदर एंट्री करते चले जाएं तो वैसे वैसे सेल ऑटोमेटिक लॉक होते चले जाएं, एक साथ लॉक नहीं करना है ऐसे, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे क्या करते हैं, सीट को अनप्रोटेक्ट कर देते हैं। पासवर्ड हमने डाला था triple one, triple one password मैंने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है, ओके कर दिया। तो मुझे यहाँ, मैं सीट को प्रोटेक्ट करूंगा, बट मैं ये चाहता हूं कि ये सेल जो है ये लॉक ना हो, तो हमने इनको सिलेक्ट कर लिया। जहां तक भी आपका एंट्री का एरिया है, मैंने थोड़ा सा लिया है, नीचे बहुत सारा भी हो सकता है, ठीक है। तो आप एंट्री का एरिया सिलेक्ट कर लो। उसके बाद राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल पे जाओ और यहाँ प्रोटेक्शन टैब पे जाके लॉक से टिक हटा देना है, ठीक है। लॉक से टिक हटा दिया, ओके कर दिया। अब होगा क्या, अब अगर मैं सीट को पासवर्ड से प्रोटेक्ट करूंगा, मैंने यहाँ पे फिर से पासवर्ड डाल दिया, ओके कर दिया, फिर से पासवर्ड डाल दिया, ओके कर दिया। तो अब केवल इस रेंज पे पासवर्ड अभी नहीं लगा है, यहाँ पे आप एंट्री कर सकते हो, इसके अलावा कहीं भी आप कोई एंट्री नहीं कर सकते। मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ, देखिए एंट्री नहीं होगी, यहाँ पे एंट्री नहीं होगी, बट इन सेल्स के अंदर आप कोई भी एंट्री अभी कर सकते हो। बट अभी ये लॉक नहीं है, आप एडिट भी कर सकते हो, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है ना। तो अभी आप एडिट कर सकते हो, ठीक है, इतना हो गया। अब दोस्तों हम सेल्स को ऑटोमेटिक लॉक करने के लिए macro का एक कोड यूज करेंगे। आप ये वीडियो पूरा देखें दोस्तों, मैं पूरा आपको डिटेल में समझाने वाला हूं कि किस तरह से आप वीबीए का जो कोड है ना उसको भी पासवर्ड से प्रोटेक्ट कर सकते हो, ताकि कोई भी आपके कोड के अंदर आके छेड़छाड़ ना कर सके, ठीक है ना। तो वीडियो पूरा आप जरूर देखिए और वीडियो को लाइक नहीं किया ना, लाइक बटन पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो ये है कोड, ये कॉपी आपको कर लेना है। ये नोटपैड की फाइल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैंने ये कोड कॉपी कर लिया, ठीक है। और ये मेरी सीट है, इस सीट टैब पे राइट क्लिक करेंगे और व्यू कोड में हम जाएंगे। व्यू कोड में जाने के बाद यहाँ पे कोड को पेस्ट कर देंगे। कंट्रोल we से मैंने पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। एक तो आपका ये जो एक्सेल की सीट है, इसमें जो सीट को प्रोटेक्ट किया पासवर्ड से, वो पासवर्ड आपको पता होना चाहिए। पासवर्ड हमें पता है ट्रिपल वन मैंने डाला था। तो आप इस कोड के अंदर जाके यहाँ दो जगह पासवर्ड देना आपको, तो यहाँ पे वही पासवर्ड आपको देना है जो आपने सीट को प्रोटेक्ट करने के लिए लगाया है। ट्रिपल वन मैंने यहाँ पे लगाया था, तो यहाँ पे ट्रिपल वन ही आपको डालना है। डाल दिया। दूसरी चीज क्या होगी, यहाँ पे रेंज देखिए कहाँ से कहाँ तक आपको ये macro से ऑटो लॉक करानी है। तो ये सेल कौन सा है, ये सेल है बी थ्री, और ये लास्ट का सेल कौन सा है, ये है ई थर्टीन। अगर आपके पास हजारों लाखों रिकॉर्ड्स हैं तो आप रो नंबर चेंज कर सकते हो। मान लीजिए दस हज़ार रिकॉर्ड हैं, तो रेंज क्या होगी, बी थ्री से लेके ई टेन थाउजेंड, ई दस हज़ार रो नंबर, ठीक है ना। तो ये रेंज आप अपने हिसाब से सेट कर लेना। फिलहाल मेरे पास रेंज है बी थ्री से लेके ई थर्टीन, तो मैं यहाँ पे जाऊंगा और यहाँ पे ये रेंज हमें एडिट करनी है, ठीक है। यहाँ पे लिखना है बी थ्री और यहाँ पे ई थर्टीन, ई थर्टीन, ठीक है। ये हो गया। बस इतना आपको यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा कोड के अंदर। इसको आप क्लोज कर दो अभी और इसको भी क्लोज कर दो। अभी यहाँ पे काम हो गया है। आप यहाँ पे एंट्री करो, मैंने यहाँ पे एंट्री की, आ, कोई डेट डाल दी इस तरह से, ठीक है। और मैं अगले सेल पे गया तो ये सेल ऑटोमेटिक लॉक हो गया। ये देखिए, अब यहाँ पे आप एंट्री नहीं कर सकते। यहाँ पे मैंने कोई नेम डाल दिया और फिर मैं एंटर करता हूँ या अगले सेल में जाता हूँ तो यहाँ देखिए सेल ऑटोमेटिक लॉक हो गया। अब आप कहीं भी एंट्री कर दीजिए, ये सेल ऑटोमेटिक लॉक होते चले जाएंगे दोस्तों, ठीक है। अब बात यह है कि आप अपना जो वीबीए का कोड है इसको पासवर्ड से प्रोटेक्ट कैसे करें, क्योंकि अगर आप इस तरह से किसी को ये सीट दिखाओगे तो वो बस यहाँ पे राइट क्लिक करेगा, व्यू कोड पे क्लिक करते ही कोड सामने है, यहाँ पासवर्ड भी लिखा हुआ है, रेंज भी लिखी हुई है, सब कुछ लिखा हुआ है। ये किसी ने ये डिलीट कर दिया तो भाई आपका तो काम गया, है ना। तो आप इस कोड को भी पासवर्ड से प्रोटेक्ट कर सकते हो, छुपा सकते हो, ताकि किसी को पता ही नहीं चले, है ना। पासवर्ड बताओगे नहीं तो कोई देख ही नहीं पाएगा। तो इसके लिए आपने करना क्या है, पहले तो क्योंकि हमने इस फाइल के अंदर macro का कोड यूज़ किया है, आप इस फाइल को सेव कर लो। मैं कंट्रोल एस करता हूँ और यहाँ डेस्कटॉप पे एक फोल्डर है एक्सेल का, इसके अंदर मैं सेव करता हूँ। इसका नेम मैंने डाल दिया ऑटो सेव, ठीक है, ये डाल दिया, कोई भी नेम आप दे सकते हो। सेव एज टाइप से आपको लेना पड़ेगा एक्सेल macro इनेबल वर्कबुक, क्योंकि हमने इसमें macro का कोड यूज किया है। बस सेव कर लीजिए, तो फाइल आपकी सेव हो गई है। अब हम यहाँ पे जो वीबीए का कोड है ना, इसको हम प्रोटेक्ट करते हैं। तो व्यू कोड पे हम जाएंगे, यहाँ पे कोड अभी सामने दिख रहा है। आपने करना क्या है, यहाँ टूल्स में जाना है, ठीक है। टूल्स में जाने के बाद वीबीए प्रोजेक्ट प्रॉपर्टीज यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ प्रोटेक्शन टैब पे क्लिक करना है और यहाँ लॉक प्रोजेक्ट फॉर व्यूइंग इस पे टिक लगाना है और यहाँ पे पासवर्ड आप डाल दीजिए। इसके लिए कोई भी पासवर्ड आप डाल सकते हो यहाँ पे, ये जरूरी नहीं है कि आपने जो प्रोटेक्ट शीट के लिए डाला वही डालो, ये अलग पासवर्ड है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया मान लीजिए वन टू थ्री और यहाँ पे मैंने डाल दिया वन टू थ्री, ओके कर दिया। ओके करने के बाद यहाँ फाइल पे जाके आप इसको सेव कर दीजिए, सेव ऑटो सेव, ये वो फाइल का नेम हमारा लिखा हुआ, क्लिक कर दिया और ये जो एक्स जो फाइल है आपकी एक्सेल की सेव हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ अभी आप राइट क्लिक करके व्यू कोड पे क्लिक करोगे तो यहाँ कोड दिखाई दे रहा है। आप जब इस फाइल को एक बार बंद कर दोगे और फिर से एक्सेल ओपन करोगे, ये मेरी फाइल है ऑटो सेव, दोबारा से एक्सेल ओपन करोगे तो फिर आप यहाँ राइट क्लिक करके देखिए व्यू कोड करोगे तो यहाँ पासवर्ड ही आपसे पूछ रहा है, पासवर्ड आप आपको पता नहीं है तो आप ये कोड नहीं देख सकते, ठीक है। तो इस तरह से वीबीए का जो प्रोजेक्ट है, जो कोड है, उसको आप लॉक कर सकते हो। पासवर्ड पता होगा तभी ये आपको दिखाई देगा। अब पासवर्ड मैं यहाँ पर डाल देता हूँ वन टू थ्री, ओके कर दिया तो यहाँ पे कोड सामने आ गया। पासवर्ड हटाना हो तो फिर से वहीं जाना है, टूल पे जाना है और वीबीए प्रोजेक्ट प्रॉपर्टीज पे जाना है, या प्रोटेक्शन पे जाके यहाँ से टिक हटा देना, पासवर्ड हटा के ओके कर देना, पासवर्ड हट जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से वीबीए कोड को आप प्रोटेक्ट कर सकते हो पासवर्ड से। अब यहाँ पे एक चीज़ और आप देखिए, मैं यहाँ पे कोई फ़ोन नंबर डालता हूँ, यहाँ पे मैंने कोई ईमेल डाल दिया, ठीक है। एक एंट्री और मैं यहाँ पे कर देता हूँ, मैंने यहाँ पे एक एंट्री और कर दी इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पे मैंने कोई नेम डाल दिया, यहाँ पे कोई फ़ोन नंबर डाल दिया और यहाँ पे मैंने कोई ईमेल को कुछ भी डाल दिया। अब यहाँ पे आप जो है एडिट नहीं कर सकते किसी भी नेम पे, ठीक है ना। अब बाई चांस मान लीजिए आपको कभी एडिट करना पड़ जाए तो वो कैसे होगा, उसके लिए आपको करना क्या होगा, रिव्यू टैब पे जाना है और अनप्रोटेक्ट सीट पे क्लिक करना है। पासवर्ड आप डालिए, पासवर्ड आपने यहाँ क्या डाला था अनप्रोटेक्ट के लिए, ट्रिपल वन, ट्रिपल वन मैंने डाल दिया, ओके कर दिया, ओके कर दिया। अब केवल एक चेंज आप यहाँ पे कर सकते हो, या, या तो आप एक सेल में एडिट कर लो या पूरी की पूरी एंट्री आप डिलीट कर लो, ठीक है। तो अभी यहाँ पे एक बार हम जो है एडिट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे क्लिक किया, इस सेल पे एडिट हो गया, देखिए ब्लिंकिंग सिंबल आ गया। आप यहाँ पे कोई भी एंट्री अप कर सकते हो। जैसे ही एंटर प्रेस करोगे तो फिर से जो सीट है वो ऑटोमेटिक प्रोटेक्ट हो गई। आप यहाँ देखिए अनप्रोटेक्ट आ रहा है, ठीक है ना। तो इस तरह से दोस्तों आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हो, बहुत कमाल की ट्रिक है, सिंपल है। वीबीए का कोड हमें यहाँ पे बस यूज करना है। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। और ऐसी अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए ना आप हमारे चैनल पे जाओ, प्लेलिस्ट देखिए, वहाँ पे बहुत कुछ है, बहुत सारे एक्सेल ट्यूटोरियल्स हैं जो आपको एक्सेल का एक्सपर्ट बना देंगे। तो लाइक शेयर कॉमेंट करना ना भूलें। मिलता हूँ दोस्तों अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।